नमस्कार दोस्तों, आप सभी का study for UPSC PCS channel में स्वागत है। Current affairs के एमसीक्यू होंगे, जिसमें एक से दस अप्रैल तक के Current Affairs हम लोग कंप्लीट करेंगे। ये आपको हर एग्जाम में काम आएगा, स्टेट पीसीएस से लेकर Banking से लेकर Ssc, किसी भी एग्जाम में, one day exam में आपको ये काम आएगा। ओके, और यूपीएस यूपीपीएससी जो आ रहा है बारह जून को, उसके लिए बहुत उपयोगी होगा आपके लिए ये। यूपीपीएससी क्वेश्चन के हिसाब से जनवरी से अप्रैल तक के जो क्वेश्चन होंगे, पंद्रह मई तक के क्वेश्चन, वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। और आपको दो तीन किताब के सोर्स नहीं अपनाने पड़ेंगे। अगर आप इस वीडियो को फॉलो करते हैं तो आपको एक ही वीडियो में, आ, एक ही मैगजीन में पूरे ईयर का कंप्लीट हो जाएगा। ओके, तो चलिए अप्रैल का पहला क्वेश्चन करते हैं। किस शहर में एक decentralise waste management technology park का उद्घाटन किया गया है? डिसेंट्रलाइज, तो ये नई दिल्ली में शुरू किया गया है, दिल्ली हो जाएगा। दूसरा है कि संसद रत्न पुरस्कार 2022 में कुंद किन दो राजनेताओं को life time achievement APJ Abdul Kalam पुरस्कार मिला है? तो एम वीरप्पा मोइली और एच वी हांडे को मिला है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। ये इनके नाम है। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए हो तो आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, वहाँ पर आपको मिल जाएगा। सभी पूर्व प्रधानमंत्रियों का संग्रहालय, प्रधानमंत्री संग्रहालय किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में बनाया गया है? तो ये नई दिल्ली में बनाया गया है। सारे पूर्व प्राइम मिनिस्टरों का संग्रहालय है यहाँ पर, उनसे रिलेटेड जो भी कुछ है वो सब मिल जाएगा आपको यहाँ पर। कर्नाटक सरकार के विनय समरस्य योजना का उद्देश्य क्या है? तो छुआछूत को मिटाने के लिए ये योजना शुरू किया गया है। आप आंसर राइटिंग में भी इस योजना को लिख सकते हैं। पांचवा क्वेश्चन है कि भुगतान प्रणाली टच पॉइंट की जियो टैगिंग के लिए किस संस्थान ने रूपरेखा जारी की है? तो आरबीआई। आरबीआई ने टच पॉइंट की जियो टैगिंग करेगा, ज्योग्राफिकल टैगिंग करेगा उसका। यमुना की भव्यता का जश्न मनाने के लिए आईटीओ ब्रिज दिल्ली में किस संस्था ने यमुनोत्सव का आयोजन किया? आईटीओ ब्रिज है दिल्ली में, वहीं पर यमुनोत्सव का आयोजन किया। किसके द्वारा किया गया? तो national mission for clean Ganga के द्वारा। ओके, ये यमुना, आ, ये सात जो उधर की नदियां हैं उन्हीं ही है। अगला क्वेश्चन पे चलते हैं। चेनाब, झेलम, सिंधु, ये सब है। ओके, अगला क्वेश्चन पे चलते हैं। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने तीसरे राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2022 में किस राज्य को सर्वश्रेष्ठ राज्य का पुरस्कार प्रदान किया है? तो उत्तर प्रदेश को प्रदान किया है। ये वीवीआई तरीके का क्वेश्चन है, आप इसको नोट डाउन भी कर सकते हो कहीं पर। और इसके साथ साथ अगर आपको प्रीवियस ईयर के मिडिवल हिस्ट्री के या एंशिएंट हिस्ट्री के, मॉडर्न हिस्ट्री के, पॉलिटी के, साइंस के, इन सब के क्वेश्चन प्रैक्टिस करने हो तो आप चैनल पर जाके प्लेलिस्ट को विजिट कीजिए, वहाँ पर सारे मिल जाएंगे आपको। और मार्च और फरवरी के पहले ही Current Affairs अपलोड हो चुके हैं, मास्टर वीडियो भी अपलोड हो चुके हैं यूपीपीएससी के लिए, वो भी आपको मिल जाएगा वहाँ पर। किस राज्य में मांगे त्वचा रोग के कारण डिजर्ट फॉक्स को फर के नुकसान से पीड़ित पाया गया? तो ये किस राज्य में? तो राजस्थान में। डिजर्ट फॉक्स राजस्थान में ही होगा।
राष्ट्रीय महिला आयोग की ने किस राज्य कानूनी सेवा प्राधिकरण के सहयोग से एक लीगल एड क्लिनिक शुरू किया है? तो ये दिल्ली में शुरू किया गया है, राष्ट्रीय महिला आयोग ने। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। नीति आयोग और यूएन से जुड़े किस संगठन ने इंडियन एग्रीकल्चर अवार्ड 2030 नामक पुरस्कार पुस्तक को लॉन्च किया है? तो FAO, food and agriculture organisation जो है, जिसका मुख्यालय कहाँ पर है? रोम में है, इसने शुरू किया, इसने ये बुक को लॉन्च किया है, इंडियन एग्रीकल्चर टुवर्ड्स 2030। ओके, इंडियन एग्रीकल्चर टुवर्ड 2030। सत्रह नंबर क्वेश्चन है, किस भारतीय महिला ने BBC Indian sports women of the year का पुरस्कार जीता? तो मीराबाई चानू ने जीता है। बीबीसी का जो ब्रिटिश ब्रॉडकास्ट एजेंसी है उसका Indian sport women of the year, Indian sport women, तो मीराबाई चानू, और इन्होंने रजत पदक जीता था ओलंपिक में। मेघालय के जीवित मूल पुलों को, जो वहाँ पर जीवित पुल होते हैं, ये रबड़ के पेड़ होते हैं जिसकी टहनियों को खींचकर बांध दिया जाता है, धीरे धीरे वो पुल का आकार ले लेती हैं और ये जीवित पुल होते हैं, मेघालय में होता है। विश्व धरोहर स्थलों की अस्थायी सूची में स्थान मिला है। यह सूची किस संगठन के द्वारा बनाया जाता है? इसको यूनेस्को के द्वारा बनाया जाता है। अभी इसको अस्थायी स्थलों की सूची में शामिल किया गया है, भविष्य में आने वाले समय में इसको अस्थायी सूची में स्थान मिल सकता है। यूनेस्को का जो जीवित पुल की होती है, जीवित पुल होते हैं ये, और किस पेड़ से बनाए जाते हैं? ये रबर के पेड़ की डालियाँ होती हैं। मानसिक स्वास्थ्य विकार के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए वर्ल्ड बाइपोलर डे कब मनाया जाता है? वर्ल्ड बाइपोलर डे तो ये 30 मार्च को मनाया जाता है। हाल ही में सरिस्का टाइगर रिजर्व में भीषण आग लग गई। यह टाइगर रिजर्व किस राज्य में है? तो सरिस्का राजस्थान में है। रणथंभौर, सरिस्का, ये सभी राजस्थान में ही है। और देश का सबसे ज़्यादा टाइगर किस राज्य में निवास करता है? तो कर्नाटक, उसके बाद एमपी और उसके बाद उत्तराखंड का नाम आता है, ठीक ना। और सबसे घनी आबादी किस नेशनल पार्क में, किस टाइगर रिजर्व में है बाघों की? तो Jim Corbett. Jim Corbett Uttarakhand है, वहाँ पर सबसे घनी आबादी है शेर की। छोटे से एरिया में काफ़ी सारे शेर रहते हैं वहाँ। अगला है, एसोचैम का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो सुमंत सिन्हा को, सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस आईएफएस अधिकारी को देहरादून में वन अनुसंधान संस्थान एफआरआई जो है फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट के अगले निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है? तो डॉक्टर रेणु सिंह को, doctor Renu Singh. Indian Ocean naval symposium, Indian Ocean naval symposium maritime exercise 2022 का पहला संस्करण हाल ही में निम्नलिखित में से किस स्थान में आयोजित किया गया? तो ये अरब सागर में आयोजित किया गया था, अरब सागर में आयोजित किया गया था। ओके, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं।
दो दिवसीय international summit on MSME competitiveness and growth किस शहर में आयोजित किया गया? एमएसएमई के कॉम्पिटिटिवनेस और ग्रोथ पर एक आयोजन किया गया है, ये नई दिल्ली में आयोजन हुआ है। दसवां क्वेश्चन है कि भारत के अंतरिक्ष अर्थव्यवस्था पर नवीनतम शोध के अनुसार यह भारत के सकल घरेलू उत्पाद का कितना प्रतिशत है? अंतरिक्ष की अर्थव्यवस्था जो है ये भारत के जीडीपी का कितना परसेंट है? तो जीरो दशमलव दो तीन परसेंट है, बी हो जाएगा। Infrastructure leasing and financial bank I L I L and F S, ये पिछले साल आपको याद होगा 2018-19 के आसपास ये बैंक करप्ट हो गया था, कि अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो सी एस राजन को नियुक्त किया गया है। I L and F S ये इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना। अगला है किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश ने अपने बिजनेस ब्लास्टर्स कार्यक्रम को निजी स्कूलों में भी विस्तारित करने की घोषणा की है? तो बिजनेस ब्लास्टर्स कार्यक्रम ये बच्चों के लिए चलाया जा रहा है नई दिल्ली में। तेरह है कि हाल ही में कोंकण Railway निगम किस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए चर्चा में था? तो 100% विद्युतीकरण को कोंकण Railway निगम ने प्राप्त कर लिया है। कोंकण तमिलनाडु के तट के आसपास का एरिया को कहा जाता है, तो कोंकण Railway ने 100% विद्युतीकरण के लक्ष्य को हासिल कर लिया है। चौदह है कि Railway ट्रैक पर हाथियों की मृत्यु को रोकने के लिए किस मंत्रालय ने अस्थायी समन्वय समिति का गठन किया है? तो पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने गठन किया है। और एक प्रोग्राम चलाया गया था बी, यानी कि मक्खियों से, मधुमक्खी से संबंधित। इसमें क्या होता था ना कि हाथियों को Railway ट्रैक से दूर भगाने के लिए मधुमक्खियों की आवाज़ को लाउड स्पीकर पर सुनाया जाता था, जिससे हाथी Railway ट्रैक से दूर भाग जाते थे। ओके, पंद्रह नंबर क्वेश्चन है कि ट्रांसजेंडरों की दृश्यता का अंतर्राष्ट्रीय दिवस हर साल किस तारीख को मनाया जाता है? तो इकतीस मार्च को मनाया जाता है। मेस ऐनक की प्राचीन बुद्ध प्रतिमाएं किस देश की है जो हाल ही में चर्चा में रही? तो अफगानिस्तान की है। ये रही ये बुद्ध की मूर्तियाँ, इनका तोड़फोड़ किया गया था। सत्रह नंबर है कि हाल ही में खबरों में रहा चंडीगढ़ का एडिक्टिव एडिक्टिव किस व्यक्ति से संबंधित है? तो ये ले कॉर्बोजियर से संबंधित है। चंडीगढ़ का एडिक्ट, इसका आंसर ए हो जाएगा। अठारह है कि जंगली जानवरों को कानूनी अधिकार देने वाला दुनिया का पहला देश कौन बना है? तो इक्वाडोर में जंगली जानवरों को कानूनी अधिकार दिया गया। इक्वाडोर, ये रहा इक्वाडोर, यहाँ से इक्वेटर भी गुजरती है। इक्वाडोर ये रहा, साउथ अमेरिका का कंट्री है ये। किस उत्पाद के स्टिकर मूल्य को बनाए रखते हुए, किसी उत्पाद के स्टिकर मूल्य को बनाए रखते हुए उसके आकार के कम करने की क्रिया क्या कहलाती है? उसको कहते हैं श्रिंकफ्लेशन। श्रिंकफ्लेशन। स्टिकर मूल्य वही रहेगा लेकिन आकार कम हो जाए। होता क्या है ना, जब महंगाई बढ़ती है ना, महंगाई बढ़ती है तो कंपनियां क्या करती हैं ना, उत्पाद को बस आकार में छोटा कर देती हैं, उनका दाम वही रहने दे, देती हैं। जैसे किटकैट है, मान लो दस रुपये का आता है तो दस रुपये का ही आएगा, लेकिन वो थोड़ा सा छोटा हो जाता है।
The constitution ST order amendment bill 2022 उद्देश्य किस समुदाय को अनुसूचित जनजातियों की सूची में कुकी जनजाति की उप जनजाति के रूप में शामिल किया गया? तो ये डारलोंग जनजाति है। डारलोंग जनजाति जिसको कुकी जनजाति उपजाति के रूप में शामिल किया गया है एसटी में। किस बहुपक्षीय समूह ने पत्रकारों के लिए तीन महीने का प्रशिक्षण कार्यक्रम शुरू किया है? तो ये ब्रिक्स ने शुरू किया है। ये रहा ब्रिक्स। ब्रिक्स के कौन कौन सदस्य हैं? ब्राजील, रूस, भारत, चीन और साउथ अफ्रीका। ब्रिक्स ने पत्रकारों के लिए तीन महीने का प्रशिक्षण कार्यक्रम शुरू किया है। अगला है states of world population report 2022 किस संगठन की प्रमुख रिपोर्ट है? तो यूनाइटेड नेशन पॉपुलेशन फंड की ये रिपोर्ट है। ये हो जाएगा इसका star state of world population report 2022। Bollywood अभिनेत्री दीपिका पादुकोण को किस क्षेत्र में उनके काम के लिए टाइम हंड्रेड इम्पैक्ट अवार्ड 2022 के पुरस्कार के विजेताओं में से एक के रूप में नामित किया गया था? तो मानसिक स्वास्थ्य, मानसिक स्वास्थ्य से संबंधित उनके काम के लिए उनको नामित किया गया था टाइम के हंड्रेड इम्पैक्ट अवार्ड 2022 के लिए। नॉमिनेशन मिला था उनको। असम ने दशकों पुराने अंतर्राज्यीय सीमा विवाद को हल करने के लिए अपने किस समीवर्ती राज्य के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किया है? तो असम और मेघालय का जो दशकों पुराना विवाद था, सीमा विवाद, उसको हल कर लिया गया है। असम नागालैंड में अभी विवाद है ही, असम अरुणाचल प्रदेश में भी अभी विवाद चल ही रहा है, तो मेघालय के साथ उसका विवाद खत्म हो गया है। एफेसिस डिसऑर्डर हाल ही में खबरों में रहा। यह विकार शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? तो यह दिमाग को प्रभावित करता है। ओके, अगला है कि इसरो किस परियोजना के तहत नए राडार और ऑप्टिकल दूरबीन को तैनात करके अपनी कक्षीय मलबे के ट्रैकिंग क्षमता का निर्माण कर रहा है? तो ये नेत्रा, इसका क्या नाम होगा? नेत्रा। क्या करेगा ये? जो अंतरिक्ष के कचरे कक्ष में कचरे इकट्ठे हो गए ना, उससे अपने सैटेलाइट को बचाने के लिए इसरो इस कार्यक्रम को शुरू कर रहा है, जिसका नाम है नेत्रा। नेत्रा। ओके, अगला क्वेश्चन है कि नवीनतम सर्वेक्षण के अनुसार चार वर्षों में काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान में एक सींग वाले गैंडे की आबादी 200 से बढ़ गई है। एक सींग वाले गैंडे के आईयूसीएन स्टेटस क्या है? तो ये वल्नरेबल में आता है, एक सींग वाला गेंडा वल्नरेबल में। बहुत ज़्यादा इसकी डेंसिटी हो गई है काजीरंगा में। कहाँ पर रहता है ये? मूलतः से काजीरंगा और मानस के उद्यानों में रहती है। काजीरंगा, मानस, ये सब जो है उन्हीं में रहती है। काजीरंगा एक टाइगर रिजर्व भी है, काजीरंगा में हाथियों भी रहती हैं। और अरब सागर में आयोजित होने वाला इंडो फ्रेंच नौसैनिक अभ्यास का नाम क्या है? इंडो फ्रेंच नौसैनिक अभ्यास, तो उसका नाम है वरुणा। वरुणा, वरुण नाम है, वो इंग्लिश में आ जाता है ए, तो वरुणा कहलाता है।
प्रत्येक वर्ष एक अप्रैल को मनाए जाने वाले उत्कल दिवस को डैश के नाम से जाना जाता है, तो ओडिशा स्थापना दिवस के रूप में जाना जाता है। उत्कल तट कहा जाता है उड़ीसा के तट को, पता होगा आप लोगों को, हमारे राष्ट्रगान में भी आता है उत्कल शब्द। अगला है कि हाल ही में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने किस संगठन द्वारा सहायता प्राप्त rising and accelerating MSME performance programme के लिए 808 मिलियन अमेरिकी डॉलर को मंजूरी दी है? तो ये किसने फंडिंग की है? तो ये वर्ल्ड बैंक ने फंडिंग की है, वर्ल्ड बैंक। इसका आंसर सी हो जाएगा। वर्ल्ड बैंक ने एमएसएमई के लिए 808 मिलियन डॉलर की मंजूरी की है, फंडिंग की है। और ये सभी वर्ल्ड बैंक के अलग अलग ऑर्गेनाइज उसके हैं, संस्थाएं हैं, जिसमें मीगा है। मीगा के बारे में यूकेपीएससी ने इस साल पूछा था। ये अलग अलग मिला के सब वर्ल्ड बैंक ग्रुप कहलाता है। आईबीआरडी भी नाम था इसका, इंटरनेशनल बैंक फॉर डेवलपमेंट करके, international bank for recognition and development, main नाम इसका यही था पहले। और ये सब इसके अलग अलग संस्थाएं हैं। ये पीडीएफ आपको मिल जाएगा चैनल पर। और वीडियो पसंद आ रहा हो तो लाइक ज़रूर करना वीडियो को भाई, और शेयर कर देना। यूपीआई के लिए टैप टू पे किस डिजिटल भुगतान कंपनी की पहल है? टैप टू पे ये गूगल पे की पहल है यूपीआई के लिए। किस कंपनी ने संभव इंटरप्रेन्योरशिप चैलेंज 2022 शुरू करने की घोषणा की है? तो अमेजन ने घोषणा की है संभव इंटरनेशनल इंटरप्रेन्योरशिप चैलेंज 2022। हाल ही में भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण जीएसआई ने किन दो राज्यों के केंद्रशासित प्रदेशों में दो भूवैज्ञानिक विरासत स्थलों की पहचान की है? तो सिक्किम और हिमाचल प्रदेश में पहचान की गई है भू विरासत स्थलों की। सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में मिहिर शाह समिति, ये बहुत इंपॉर्टेंट समिति है, इसको याद रखना, कि रिपोर्ट पर लोकसभा में चर्चा हुई। यह समिति किससे संबंधित है? तो Mihir Shah central water commission से संबंधित है। इसका आंसर बी हो जाएगा। वाटर कमीशन, मिहिर शाह समिति, इसको याद रखना सब लोग। विश्व ऑटिज्म जागरूकता दिवस प्रतिवर्ष दो अप्रैल को मनाया जाता है। इस वर्ष के लिए उसका थीम क्या था ये पूछा है आपसे, तो इसका आंसर सी हो जाएगा, inclusive quality education for all, inclusive quality education for all, autism जागरूकता दिवस है ये। अगला क्वेश्चन है कि किस राज्य ने वर्ष 2021-22 में शीर्ष सब्जी उत्पादक के रूप में पश्चिम बंगाल की जगह ले ली है? तो उत्तर प्रदेश ने ये जगह ले ली है। पहले शीर्ष उत्पादक पर सब्जी वाला कौन था राज्य? तो पश्चिम बंगाल था, उसकी जगह यूपी आ गया है और बिहार भी आता है सब्जी उत्पादन में प्रमुख राज्यों में। आंध्र प्रदेश जो है वो फल उत्पादन में पहले स्थान पर आ गया है, पहले स्थान पर। ये देखो फ्रूट प्रोडक्शन में आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, फिर यूपी आता है, उसके बाद कर्नाटका, फिर गुजरात और फिर ऑल इंडिया में तो इतना होता है। और सब्जी उत्पादन में सबसे पहले यूपी, उसके बाद वेस्ट बंगाल, फिर मध्य प्रदेश, उसके बाद बिहार और फिर महाराष्ट्र आता है।
अगर सड़सठवीं बीपीएससी री एग्जामिनेशन की आपको तैयारी शुरू कर देनी चाहिए अभी से ही, क्योंकि पेपर टफ आया था सड़सठवीं बीपीएससी का, लीक हो गया, नहीं तो कट बहुत कम जाता, और अगला पेपर भी टफ ही आएगा। पहले वाले पेपर का ट्रेंड बिल्कुल बदल दिया बीपीएससी ने, तो उसको ध्यान में रखना आप लोग। गैप मत करना, नहीं तो फिर से सब कुछ पढ़ना पड़ेगा शुरू से। कोर्ट के आदेशों को तेज़ी से प्रसारित करने के लिए सीजीआई एनवी रमना द्वारा शुरू की गई डिजिटल प्लेटफॉर्म का नाम क्या है? तो उसका नाम रखा गया है फास्टर। कोर्ट के आदेश को तेज़ी से प्रसारित करने के लिए फास्टर नाम का एक डिजिटल प्लेटफॉर्म सुप्रीम कोर्ट ने शुरू किया है। स्टार्टअप को सशक्त बनाने के लिए किस कंपनी ने भारत में फाउंडर्स हब प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है? तो ये माइक्रोसॉफ्ट ने लॉन्च किया है फाउंडर्स हब प्लेटफॉर्म स्टार्टअप के लिए। नेक्स्ट है कि सुप्रीम कोर्ट ने किस राज्य में वन्नियारों के लिए दस दशमलव पाँच प्रतिशत आरक्षण को रद्द कर दिया है? किस किस राज्य में रद्द किया गया है? तो तमिलनाडु में रद्द किया गया है। वन्नियार लोगों के लिए वहाँ पर दस दशमलव पाँच परसेंट आरक्षण का प्रावधान किया गया था, जिसको रद्द कर दिया है सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय नौसेना हाल ही में कमीशन किए गए दूसरे P eight I aircraft squadron का नाम क्या है? तो उसका नाम है कॉन्डोर्स ए, यही है वो भारतीय नौसेना द्वारा नौसेना के लिए है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्री ने हाल ही में किस अंतर्राष्ट्रीय शहर में इंडियन ज्वेलरी एक्सपोजिशन सेंटर भवन का उद्घाटन किया? इंडियन ज्वेलरी, ज्वेलरी हमारे देश के एक प्रमुख निर्यातक सामानों में से एक है। हम बहुत ज़्यादा ज्वेलरी का निर्यात करते हैं दुनिया भर में, तो ये दुबई में शुरू किया गया है। दुबई में हमारा निर्यात 400 बिलियन डॉलर से पार कर गया इस बार। यूपीएससी अगर देने जा रहे हो आप पाँच जून को, तो देख के जाना किस किस का निर्यात टॉप पर है। पहले स्थान पर इंजीनियरिंग से रिलेटेड गुड्स हैं, इंजीनियरिंग गुड्स हैं पहले स्थान पर। दूसरे स्थान पर पेट्रोलियम उत्पाद है जिसका हमने निर्यात किया है, है ना। अगला क्वेश्चन है किस राज्य ने कैदियों के लिए व्यक्तिगत ऋण देने की योजना शुरू की है? कैदियों के लिए व्यक्तिगत ऋण, तो ये महाराष्ट्र राज्य ने शुरू किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वार्षिक कन्नगी उत्सव, कन्नगी आपको पता होगा कन्नगी किससे संबंधित है? तो शिल्पाधिकारम जो बुक है संगम साहित्य, उसी में कन्नगी नाम के कैरेक्टर रहती है। कन्नगी उत्सव प्रसिद्ध मंगला देवी मंदिर में मनाया जाता है। मंदिर कुन दो राज्यों के बीच में स्थित है? तो ये केरल और तमिलनाडु के बीच में स्थित है ये मंदिर। इसका आंसर डी हो जाएगा, जहाँ पर कन्नगी उत्सव मनाया जाता है। शिल्पाधिकारम जो बुक है इलंगो अदिगल द्वारा लिखा हुआ, उसी में एक कन्नगी कैरेक्टर है और कन्नी कोल कोवलम की कहानी है, उसी में कन्नगी उत्सव उसी के लिए मनाया जाता है कि ये महिला सशक्तिकरण का प्रतीक भी माना जाता है इसको। डी हो जाएगा इसका आंसर। सत्रह है कि भारत ने जेनेटिक इंजीनियरिंग मूल्यांकन समिति में कठिन कठिन जीएमओ विनिमय विनियम के बिना जीनोम संपादित पौधों की अनुमति दे दी है। जीईएसी किस मंत्रालय के तहत काम करता है? जेनेटिक इंजीनियरिंग मूल्यांकन समिति किस मंत्रालय के तहत काम करता है, ये हमसे पूछा गया है। तो ये पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के अंतर्गत ये काम करता है जेनेटिक इंजीनियरिंग मूल्यांकन समिति। जैसे जीएम कपास है तो उसका मूल्यांकन पहले ये समिति करती है कि भारत के परिप्रेक्ष्य में कहीं ये जीएम कपास नुकसानदेह तो नहीं करेगा, तो इसीलिए इस समिति को बनाया गया और ये पर्यावरण मंत्रालय के अधीन काम करता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पर्यावरण sport digital experiment experience centre, sports digital experience centre शुरू करने के लिए किस राज्य सरकार ने सैमसंग के साथ सहयोग किया है? तो मणिपुर ने किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं कि किस संस्था ने अपने क्षेत्र में नवाचार को बढ़ावा देने के लिए मंथन आइडियाथॉन लॉन्च किया है? तो सेबी ने लॉन्च किया, security exchange board of India. सारे शेयर मार्केट का यही विनिमय करता है। National accreditation board for hospital and health care providers के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नामित किया गया है? तो महेश वर्मा जी को नामित किया गया है। अगर आप इस Current अफेयर को फॉलो करेंगे तो आपको एडुटेरिया या फिर घटना चक्र इन सबको नहीं फॉलो करना पड़ेगा और क्वेश्चंस बहुत सारे हैं इसमें, अच्छे क्वेश्चंस। पसंद आ रहे हो तो लाइक ज़रूर करना वीडियो को। अंतर्राष्ट्रीय बाल पुस्तक दिवस प्रतिवर्ष 2 अप्रैल को आयोजित किया जाता है। इस वर्ष के लिए विषय क्या है? बाल पुस्तक दिवस का विषय पूछा है आपसे, कब आयोजित किया जाता है? 2 अप्रैल को। तो stories are wing that help you soar every day, इसका आंसर डी हो जाएगा। भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण के महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ज्योग्राफिकल सर्वे ऑफ इंडिया के महानिदेशक के नाम पूछ रहा है तो डॉक्टर एस राजू। अगला है कि डिजिटल जे फॉर्म्स चर्चा में है, जिससे किसानों को मंडियों में एमएसपी पर अपनी फसल गेहूं बेचने में फायदा होगा। ये फॉर्म किस राज्य सरकार द्वारा प्रदान किया जा रहा है? तो ये पंजाब सरकार द्वारा प्रदान किया जा रहा है फॉर्म्स। हाल ही में यूके में द बैटल ऑफ पोलीलूर नामक एक पेंटिंग की नीलामी की गई। यह बैटल निम्नलिखित में से किसके बीच लड़ा गया था? तो हैदर अली और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच में लड़ा गया था, the battle of Pollilur. Okay, Mysore राज्य वाला। श्री वीरभद्र स्वामी मंदिर और मोनोलिथिक बुल नंदी जिस राज्य में है, जिसे यूनेस्को द्वारा 2022 के लिए भारत में विश्व धरोहर स्थल की सूची में शामिल किया गया, यही रहा वो नंदी। तो ये किस राज्य में है? तो ये आंध्र प्रदेश में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में किस देश ने कानून में Emmett Till eight lynching act पर हस्ताक्षर किया है? तो अमेरिका ने किया है। विश्व प्रसिद्ध कुरियर कंपनी फेडएक्स के नए सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो राज सुब्रमण्यम को नियुक्त किया गया है फेडएक्स के सीईओ। फेडएक्स आप लोगों ने देखा होगा। तिरासीवीं राष्ट्रीय टेबल टेनिस चैंपियनशिप 2022 का मेजबान देश, मेजबान राज्य कौन सा था? तो मेघालय था। एटी थर्ड राष्ट्रीय टेबल टेनिस चैंपियनशिप जो 2022 का आयोजित किया गया, राष्ट्रीय टेबल टेनिस चैंपियनशिप का। महाराष्ट्र का कौन सा शहर 43.2 डिग्री सेल्सियस अधिकतम तापमान के साथ दुनिया का तीसरा सबसे गर्म शहर दर्ज किया गया? तो चंद्रपुर था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत के किस पड़ोसी देश ने बड़े पैमाने पर नागरिक विरोध के बाद आपातकाल की स्थिति की घोषणा कर दी है? तो श्रीलंका में आपको पता है कि आपातकाल की स्थिति की घोषणा की गई थी, हालांकि अब आपातकाल को हटा लिया गया है, वहाँ पर आर्थिक रूप से बैंकरप्ट हो गया है श्रीलंका। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सा राज्य हिंदी माध्यम में चिकित्सा शिक्षा एमबीबीएस प्रदान करने वाला भारत का पहला राज्य बनने के लिए तैयार है? यहाँ पर हिंदी माध्यम में एमबीबीएस करवाया जाएगा बच्चों से। ओके, तो ये मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में भारत ने किस देश के साथ आर्थिक सहयोग और व्यापार समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये ऑस्ट्रेलिया के साथ समझौता किया है हमने, एफटीए फ्री ट्रेड एग्रीमेंट पर हस्ताक्षर किया है। और किसके साथ किया है? तो और हमने यूएई के साथ भी किया है, और हमारी ब्रिटेन के साथ, यूके के साथ और अमेरिका के साथ भी बातचीत चल रही है एफटीए के लिए, फ्री ट्रेड एग्रीमेंट के लिए। भारतीय सेना ने हाल ही में किस देश से man portable air defence system Igla S system को शामिल किया गया है? तो ये रूस से लिया है हमने, man portable air defence system, कंधे पर लेके इसको चल सकते हैं और इससे हवाई जहाज़ को मार के गिराया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में राष्ट्र राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद विभिन्न क्षेत्रीय और अंतर्राष्ट्रीय मुद्दों पर विचार साझा करने के लिए सिटी ऑफ वाइट मार्बल पहुंच। सिटी ऑफ वाइट मार्बल कहाँ स्थित है? सिटी ऑफ वाइट मार्बल को विजिट किया था हमारे राष्ट्रपति ने, तो ये कहाँ पर है? तो तुर्कमेनिस्तान में है ये। ये रहा तुर्कमेनिस्तान का मैप, आप लोग देख लेना। कैस्पियन सागर से लगता है ये, उज्बेकिस्तान, ईरान और अफगानिस्तान से इसकी सीमा लगती है। इधर भी एक देश है उससे सीमा लगती है, कजाकिस्तान से भी सीमा लगती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत का पहला स्नो मैराथन किस स्थान पर आयोजित किया जाएगा? तो ये लाहौल स्पीति में किया जाएगा, सी हो जाएगा। किस देश ने आईसीसी महिला क्रिकेट विश्व कप 2022 जीता इस बार? तो ऑस्ट्रेलिया ने आईसीसी वर्ल्ड कप महिला क्रिकेट वर्ल्ड कप जीता था 2022 का। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, किस राज्य ने प्रतिकूल मौसम और प्राकृतिक आपदाओं के कारण फसल के नुकसान की भरपाई के लिए मुख्यमंत्री बागवानी बीमा योजना का पोर्टल लॉन्च किया है? तो हरियाणा ने लॉन्च किया है। नेक्स्ट है कि हाल ही में फीफा के अध्यक्ष के रूप में किसे फिर से चुना गया है? तो जियानी इन्फेंटिनो को चुना गया है फीफा के अध्यक्ष के रूप में, फुटबॉल फेडरेशन करके जो होता है उसी के अध्यक्ष के रूप में। उस वेबसाइट का नाम क्या है जिसके माध्यम से कोई भी किसी भी स्थान से बारह ज्योतिर्लिंग और चार धाम का दर्शन कर सकता है, जिसे हाल ही में मीनाक्षी लेखी द्वारा लॉन्च किया गया? तो उसका नाम है टेम्पल 360, जिसके माध्यम से आप जो द्वादश ज्योतिर्लिंग है देश में बारह ज्योतिर्लिंग और चार धाम का दर्शन आप कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं कि केंद्र ने किस राज्य के 28 शहरों के लिए लक्ष्य जीरो डंप साइट मिशन के तहत चार सौ चौंतीस करोड़ रुपए की मंजूरी दी है? तो ये महाराष्ट्र ने मंजूरी दी है। फार्म इजी एक उपभोक्ता स्वास्थ्य सेवा सुपर ऐप ने किस अभिनेता को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? फार्म इजी आपने देखा होगा इसका ऐड, तो आमिर खान को बनाया है।
ऑपरेशन उपलब्ध किस सुरक्षा बल की पहल है? तो ये आरपीएफ का, Railway पुलिस फोर्स का है। अगला है कि crunch time Narendra Modi's national security crisis पुस्तक किसने लिखी है? तो सरीन चौलिया ने लिखी है। इसका आंसर डी हो जाएगा। सॉरी, श्री राम चौलिया नाम है इनका, वो गलत मैंने पढ़ दिया था, देख लेना। अगला है कि दुनिया के सबसे बड़े इलेक्ट्रिक क्रूज शिप किस नदी पर अपनी पहली यात्रा की? सबसे बड़े तो यांगते नदी, यहाँ पर ये चीन में है, यांगतेज नदी, ये रहा, ये चीन में। इसी पर दुनिया के सबसे बड़े क्रूज शिप ने यात्रा की थी रिवर में। प्रशासन और प्रबंधन पर अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ आईटीयू परिषद की अस्थायी समिति के उपाध्यक्ष के लिए किस भारतीय अधिकारी का चयन किया गया है? तो अपराजिता शर्मा का चयन किया गया है। अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ आईटीयू परिषद की अस्थायी समिति के उपाध्यक्ष के लिए अपराजिता शर्मा, ये वीवीआई क्वेश्चन हो गया, इसको याद कर लेना। भारतीय भुगतान परिषद के अध्यक्ष के रूप में फिर से किसे चुना गया है? तो विश्वास पटेल को चुना गया है। दिल्ली मेट्रो कॉरपोरेशन के नए प्रबंध निदेशक का पदभार किसने ग्रहण किया है? तो विकास कुमार ने ग्रहण किया है, दिल्ली मेट्रो डीएमआरसी के प्रबंध निदेशक का पद। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नई माताओं के लिए परिवहन सुविधा से संबंधित वाईएसआर तल्ली बिड्डा एक्सप्रेस योजना किस राज्य सरकार की पहल है? तो ये आंध्र प्रदेश सरकार की पहल है। वाईएसआर नाम से स्पष्ट हो गया होगा। भारत डायनामिक्स लिमिटेड ने तवांजुन इकोनॉमिक काउंसिल के साथ नए व्यावसायिक अवसरों का अन्वेषण करने के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है। किस देश का रक्षा और सुरक्षा अधिकरण प्राधिकरण है ये तवांजुन इकोनॉमिक काउंसिल? तो ये यूएई का है, तवाजुन इकोनॉमिक काउंसिल। इसके साथ भारत डायनामिक्स लिमिटेड ने समझौता किया है, यूएई का है ये। ये रहा यूएई, फारस की खाड़ी में देश है। हाल ही में भारत और नेपाल के बीच रेल सेवा का उद्घाटन किया गया और ट्रेन, ट्रेन बिहार के किस स्थान से जनकपुर नेपाल की कुर्था तक चलेगी? तो ये जयनगर, जयनगर कहाँ पड़ता है? मधुबनी डिस्ट्रिक्ट में नेपाल बॉर्डर के पास एक है जगह, वहीं से चलेगी जनकपुर के लिए, जनकपुर के कुर्था तक चलेगी ये। ओके, किस स्ट्रेन को सार्स कोव टू का नया पुनः संयोजक संस्करण कहा जाता है जिससे पहली बार यूनाइटेड किंगडम में खोजा गया? तो इस स्ट्रेन का नाम है X E, X E strain है। इसको मत याद करना, कितने स्ट्रेन याद करेंगे, बहुत सारे स्ट्रेन हैं ये सारे देख रहे हो, अल्फा बीटा गामा। भारतीय वायुसेना अपने किस हेलीकॉप्टर को डायमंड जुबली मना रही है? किस हेलीकॉप्टर की? तो चेतक, जिसका डायमंड जुबली मनाया जा रहा है, ये रहा चेतक।
खेल इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2021 किस राज्य में आयोजित किया जाएगा? तो ये कर्नाटक में आयोजित किया जाएगा। यूपीपीएससी और सड़सठवीं बीपीएससी के लिए वीवीआई क्वेश्चन कर लेना इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन है अठारह की गुड़ी पड़वा मराठी कोंकणी हिंदुओं के लिए पारंपरिक नव वर्ष का प्रतीक है। गुड़ी पड़वा जिसको कहा जाता है। पड़वा शब्द संस्कृत के किस शब्द से लिया गया है जिसका अर्थ है चंद्र पखवाड़े का पहला दिन? चंद्रमास का पहला दिन पड़वा का मतलब होता है। तो ये किस से लिया गया है? तो प्रतिपदा। संस्कृत का शब्द क्या होता है? प्रतिपदा, जिससे पड़वा शब्द मराठी में लिया गया है, प्रतिपदा। अगला है कि गैर राज्य संस्थाओं की शुद्ध शून्य उत्सर्जन प्रतिबद्धताओं पर उच्च स्तरीय विशेषज्ञ समूह में किसे नियुक्त किया गया है? तो अरुणाभा घोष को नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हार्पर कॉलिंस इंडिया की नई किताब टाइगर ऑफ द्रास, द्रास का टाइगर किस भारतीय सेना अधिकारी के जीवन पर आधारित है? तो कैप्टन अनुज नैयर के जीवन पर आधारित है ये। टाइगर ऑफ द्रास, द्रास का शेर कहा जाता है अनुज नैयर को। Global collaboration advanced vaccinology training की बैठक किस शहर में आयोजित की गई है? तो ये जिनेवा में आयोजित की गई है। ओके, स्विट्जरलैंड में है जिनेवा, ये रहा स्विट्जरलैंड, इसका जिनेवा में आयोजित की गई है। कोविड किसका काउंसिल था ये? वैक्सीनोलॉजी ट्रेनिंग से के लिए काउंसिल जो था उसी का। Global collaboration advanced vaccinology training का आयोजन किया गया जिनेवा में। अगला है कि साजिबू नोंगमा पनवा चीरा ओबा का पारंपरिक त्यौहार किस राज्य से जुड़ा हुआ है? ये त्यौहार का नाम है खतरनाक सा, ये किस राज्य से जुड़ा हुआ है? तो ये मणिपुर में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हर्षवर्धन श्रृंगला ने भारत के विदेश सचिव के रूप में पदभार ग्रहण करने के लिए कौन तैयार है? हर्ष सिंह, हर्षवर्धन श्रृंगला से हर्षवर्धन श्रृंगला जी रिटायर्ड हो गए इसी साल अप्रैल में, तो अब किसने ग्रहण किया है? तो विनय मोहन क्वात्रा, इनका नाम क्या है? विनय मोहन क्वात्रा। इसका आंसर सी हो जाएगा। विनय मोहन क्वात्रा जी हमारे नए विदेश सचिव बने हैं। वीवीआई क्वेश्चन है ये। किस राज्य में शोधकर्ताओं ने विशाल रहस्यमय जार की खोज की है? तो ये असम में खोज की गई विशाल रहस्यमय जार की। इसका आंसर सॉरी डी हो जाएगा, असम। ये रहा। कौन सी कंपनी न्यू ऐप लॉन्च करने के लिए तैयार है? इस बार आईपीएल देखा होगा तो पता चल गया होगा, टाटा कंपनी की है, Tata group. All in one platform है, इस ऐप को यूज़ करोगे सब कुछ एक ही जगह मिलता है, ग्रॉसरी से मेडिसिन से लेकर टिकट तक सब कुछ। किस राज्य ने अपना पहला सी ऑटो स्टैंड स्थापित किया है? तो आंध्र प्रदेश ने स्थापित किया है सी ऑटो स्टैंड। बांग्लादेश ने किस भारतीय कंपनी के साथ बंगबंधु शेख मुजीब शिल्प नगर में एक भारतीय आर्थिक क्षेत्र स्थापित करने के एक समझौते पर हस्ताक्षर किया है? तो अडानी के साथ समझौता किया है बांग्लादेश ने।
भारतीय रिजर्व बैंक अपना स्थापना दिवस कब मनाता है? सबको पता होना चाहिए। तो एक अप्रैल के दिन, मूर्ख दिवस के दिन भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना हुई थी। और रिजर्व बैंक का वार्षिक कब से कब तक चलता है? एक जुलाई से इकतीस जून जून तक चलता है। एक जुलाई से तीस जून तक चलता है इसका वर्ष ईयर। ओके, आरबीआई का। और भारत सरकार कब से चलता है? एक अप्रैल से इकतीस मार्च तक। और आरबीआई का एक जुलाई से चलता है। इसकी स्थापना कब हुई थी? एक अप्रैल को। लेह किस गांव को डार्क स्काई सेंचुरी के रूप में विकसित करने के लिए एक त्रिपक्षीय समझौते पर हस्ताक्षर करने के लिए तैयार है? उस गांव का नाम है हनले। डार्क स्काई। अंतर्राष्ट्रीय प्रवासन संगठन ने सुरक्षित प्रवासन पर राष्ट्रीय पैनल चर्चा आयोजित करने के लिए किस संस्था के साथ भागीदारी की है? तो नीति आयोग के साथ की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रिचर्ड हावर्ड, जिनका हाल ही में निधन हो गया, डैश के लिए जाने जाते हैं, तो इनका राइटिंग था, लेखक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं कि किस राज्य ने राज्य जैव विविधता रणनीति और कार्य योजना विकसित करने के लिए डब्ल्यू डब्ल्यू एफ इंडिया के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किया है? तो अरुणाचल प्रदेश ने किया है। ड्यून ने बेस्ट विजुअल इफेक्ट के लिए अकादमी पुरस्कार जीता। किस भारतीय ने फिल्म के वीएफएक्स में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी? ड्यून नामक मूवी है जिसको वीएफएक्स के लिए बेस्ट मूवी का अवार्ड मिला है, तो किसने निभाई थी? तो नमित मल्होत्रा हैं, जो ड्यून के वीएफएक्स तैयार करने वाले भारतीय हैं। वीएफएक्स जानते होंगे आप लोग, जो पर्दे के पीछे का पूरा सीन बदल जाता है, वही वाला हरा पर्दा लगा के शूटिंग होती है। पिछले वर्ष की तुलना में भारत में टीबी के मामले में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है? तो उन्नीस प्रतिशत की वृद्धि हुई है, वृद्धि हुई है बंधुओं। विक्टर ओरबन, जिन्होंने संसदीय चुनाव में लगातार चौथी बार जीत की घोषणा की, किस देश के प्रतिनिधित्व करते हैं? तो ये हंगरी के हैं, विक्टर ओरबन। ई विधान एप्लीकेशन को लागू करने वाला कौन सा राज्य पहला पेपरलेस विधानसभा बन गया है? तो नागालैंड का बन गया पेपरलेस विधानसभा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय अमेरिकी फाल्गुनी शाह ने किस श्रेणी के लिए ग्रैमी पुरस्कार जीता? तो best children children music album के लिए इन्होंने अवार्ड जीता है। फाल्गुनी शाह नाम है इसका, भारतीय अमेरिकी है, इंडियन अमेरिकी है ये। ये पूरा आपको लिस्ट चाहिए तो ले लेना, वैसे इस तरह के क्वेश्चन नहीं पूछता। हाँ, फाल्गुनी शाह के बारे में पूछ सकता है। भारत में राष्ट्रीय समुद्री दिवस प्रतिवर्ष किस तारीख को मनाया जाता है? तो ये पाँच अप्रैल को मनाया जाता है। किस क्षेत्र के लिए जियो ग्लिप्स ने यूनेस्को के विश्व धरोहर स्थलों की अस्थायी सूची में जगह बनाई है? तो ये कहाँ पर है? ये कोंकण क्षेत्र में आता है। ये कोंकण क्षेत्र जो है वो भारत का कौन सा तट कहलाता है? महाराष्ट्र और गोवा का इलाका जो होता है ये कोंकण तट कहलाता है। और पिछले शायद मैंने गलती बोल दिया था, कोरोमंडल तट कहलाता है तमिलनाडु वाला, ऊपर मैंने कोंकण बोल दिया था, उसको कहीं पर देख लेना, करेक्ट कर लेना।
कोरोमंडल तट कहलाता है तमिलनाडु वाला तट, और कोंकण कहलाता है महाराष्ट्र और गोवा का तट जो है उसको कोंकण तट कहते हैं। कोंकण के बाद नीचे मालाबार तट आ जाता है जिस केरल का तट होता है, और इधर कोरोमंडल तट होता है तमिलनाडु का तट। ओके, इसको क्लियर कर लेना, ऊपर कहीं पर मैंने मिस्टेक किया है मुझे पता है। कोंकण क्षेत्र होता है, ओके, जिसने जगह बनाई है। जियोग्लिफ्स यूनेस्को के विश्व धरोहर स्थलों में, ये रहे यूनेस्को के विश्व धरोहर स्थल। वरिष्ठ राजनयिक रीनत संधू को किस देश में भारत का अगला राज, राजदूत नियुक्त किया गया है? तो नीदरलैंड में। रीनत संधू, रॉ से रीनत और नीदरलैंड। संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद यूएनएचआरसी द्वारा मानव अधिकारों और जलवायु परिवर्तन पर दुनिया के पहले स्वतंत्र विशेषज्ञ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो डॉक्टर इयान फ्रे को नियुक्त किया गया है। स्वतंत्र विशेषज्ञ के रूप में इनको यूएनएचआरसी में नियुक्त किया गया है। डी हो जाएगा इसका आंसर। मानव तस्करी के मामलों से निपटने में प्रभावशीलता में सुधार के लिए हाल ही में किस संस्था ने मानव तस्करी रोधी सेल की शुरुआत की है? तो राष्ट्रीय महिला आयोग, नेशनल कमीशन फॉर वुमेन शुरू किया है मानव तस्करी रोधी सेल को। इंटरनेशनल सोलर अलायंस में शामिल होने की घोषणा करने वाला नवीनतम देश कौन सा है? तो नेपाल ने घोषणा कर दी है इंटरनेशनल सोलर अलायंस में शामिल होने की। नेपाल ये रहा। सरकारी स्कूलों में हॉकी क्लब, हॉकी हब किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश की पहल है? तो ये दिल्ली सरकार की पहल है। हॉकी क्लब बनाया जाएगा गवर्नमेंट स्कूलों में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पृथ्वी विज्ञान मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने लोकसभा में भारतीय अंटार्कटिक विधेयक का प्रारूप पेश किया। अंटार्कटिक संधि पर हस्ताक्षर कब किया था भारत ने? तो 1959 में ही कर दिया था अंटार्कटिक संधि पर हस्ताक्षर। दूध उत्पादकों के लिए किस राज्य ने नंदिनी क्षीरा समृद्ध सरकारी सहकारी बैंक की स्थापना की है? तो कर्नाटक सरकार ने की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस कंपनी के संस्थापक और सीईओ फाल्गुनी नायर को हुरून के सबसे अमीर self made women in the world 2022 के शीर्ष 10 पदों पर रखा गया? तो नायका, नायका कंपनी है जो वुमेन से संबंधित प्रोडक्ट्स बनाती है, उसके सीईओ हैं फाल्गुनी नायर, ये सेल्फ मेड वुमेन में टॉप पर रही इस साल, शीर्ष 10 में इनको रखा गया था। देविका रंगाचारी द्वारा लिखित क्वीन ऑफ फायर नामक एक नई पुस्तक किस भारतीय योद्धा के जीवन की गाथा है? तो ये रानी लक्ष्मीबाई के जीवन की गाथा है, queen of fire. Next question है, किस पेट्रोलियम कंपनी ने भारत में ग्रीन हाइड्रोजन क्षेत्र को विकसित करने के लार्सन एंड टुब्रो और रिन्यू पावर के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किया है? तो आईओसीएल ने किया है, इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन लिमिटेड ने किया है। और ग्रीन हाइड्रोजन क्या होता है? हाइड्रोजन बनाने के लिए रिन्यूएबल एनर्जी का यूज करना, हाइड्रोजन बनाने के लिए। हाइड्रोजन तो खुद ग्रीन होता है, ग्रीन एनर्जी का स्रोत होता है, लेकिन हाइड्रोजन कैसे बना रहे हैं उसके आधार पर ग्रीन हाइड्रोजन होता है। रिन्यूएबल एनर्जी से हम हाइड्रोजन बनाएंगे और हाइड्रोजन से फिर हम गाड़ियाँ चलाएंगे। सूचना और प्रसारण मंत्री अनुराग ठाकुर ने किस पोर्टल को 360 डिग्री डिजिटल समाधान के रूप में लॉन्च किया है? तो ब्रॉडकास्ट सेवा पोर्टल को लॉन्च किया है। इसका आंसर बी हो जाएगा।
किस बैंक ने केंद्रीय सशस्त्र पुलिस वेतन पैकेज योजना के माध्यम से विशेष लाभ प्रदान करने के लिए सीमा सुरक्षा बल के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने हस्ताक्षर किया है। भावी पीढ़ियों के लिए समृद्ध सांस्कृतिक विरासत को सुरक्षित करने के लिए गया ससोमा गांव में एक सामुदायिक संग्रहालय का उद्घाटन किया गया। यह गांव किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश राज्य में स्थित है? तो ये लद्दाख में स्थित है। भावी संस्कृति को, विरासत को संरक्षित करने के लिए आईपीसीसी जो होता है, international climate panel on climate change करके, छठी मूल्यांकन समिति का रिपोर्ट का तीसरा भाग प्रकाशित किया गया है। तीसरा रिपोर्ट भाग तीसरा आया है रिपोर्ट का। यह विश्व मौसम विज्ञान संगठन डब्ल्यूएमओ और किस अन्य संस्था द्वारा स्थापित किया गया है? तो यूएनईपी और डब्ल्यूएमओ ने मिलकर आईपीसीसी का स्थापना किया है। यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम जिसका कहाँ है हेडक्वार्टर? नैरोबी केन्या में है। और डब्ल्यूएमओ विश्व मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन जो है, इन दोनों ने मिलकर आईपीसीसी का रिपोर्ट प्रकाशित किया है। एयर क्वालिटी डेटाबेस और आईपीसीसी का गठन किया है, international panel on climate change का गठन किया है और वो अपना छठा रिपोर्ट उसने प्रकाशित किया। इससे पहले 2013 में उसने रिपोर्ट प्रकाशित किया था। पढ़ के जाना यूपीएससी देने वाले खासतौर से। एयर क्वालिटी डेटाबेस 2022 किस संगठन द्वारा जारी किया गया है? तो विश्व हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन द्वारा जारी किया गया, डब्ल्यू एच ओ द्वारा। एयर क्वालिटी डेटाबेस 2022। किस राज्य के मुख्यमंत्री ने राज्य में तेरह नए जिलों का उद्घाटन किया है? तो आंध्र प्रदेश में तेरह नए जिलों का गठन किया गया। ये रहे तेरह जिलों के नाम। बहुत बड़े बड़े डिस्ट्रिक्ट थे वहाँ पर, जिनको छोटा छोटा करके स्थापित किया गया है। डिकोडिंग इंडियन बाबू डोम नामक नई पुस्तक के लेखक कौन है? तो अश्विनी श्रीवास्तव हैं। हाल ही में बिरसा मुंडा जनजातीय नायक नामक पुस्तक का विमोचन किया गया। बिरसा मुंडा किस क्षेत्र से जुड़े हुए थे? तो छोटा नागपुर के पठार क्षेत्र से जुड़े हुए थे। उलगुलान विद्रोह जो सुनते हैं आप, उसे संबंधित है। इसका आंसर ए हो जाएगा। गणगौर उत्सव निम्नलिखित में से किस राज्य में मनाया गया है? तो ये राजस्थान में मनाया जा रहा है गणगौर उत्सव। An outstanding women media person 2021 के लिए चमेली देवी जैन पुरस्कार की विजेता कौन बनी है? तो आरेफा जौहरी बनी है। आउटस्टैंडिंग वुमेन मीडिया पर्सन 2021 के लिए। स्कूल चलो अभियान किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश की सरकार की पहल है? तो यूपी सरकार की पहल है स्कूल चलो अभियान। राष्ट्रपति ने नीदरलैंड की अपनी यात्रा के दौरान एक नई ट्यूलिप किस्म को क्या नाम दिया है? तो मैत्री नाम दिया है उन्होंने। ट्यूलिप की एक नई किस्म को मैत्री नाम दिया उन्होंने। पर्यावरण के अनुकूल जीवन शैली के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए केंद्रीय पर्यावरण मंत्री द्वारा शुरू किए गए शुभंकर का नाम क्या है? तो शुभंकर का नाम है प्रकृति। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक नए अध्ययन से पता चलता है कि दुनिया में प्रसिद्ध पुरातात्विक स्थल माचू पिच्चू को सौ वर्षों से गलत नाम दिया गया है। ये कहाँ पर है? तो ये पेरू में है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हिंदी, किस हिंदी कवि को प्रतिष्ठित सरस्वती सम्मान द्वारा किससे सम्मानित किया गया है? ये वीवीआई क्वेश्चन है, इसको याद रखना। तो राम दशरथ मिश्र को, राम दरस मिश्र को, सॉरी राम दरस मिश्र को सरस्वती सम्मान द्वारा किससे सम्मानित किया गया है? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, इस तरह के चीज़ें बहुत पूछे जाते हैं। मणिपुर के चीफ मिनिस्टर हाकसेलगी तेनबांग स्कीम निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो ये स्वास्थ्य बीमा से संबंधित है। मणिपुर की स्कीम है जिसका इस तरह का नाम है। हाल ही में दुनिया के सबसे बड़े अफीम उत्पादक देश ने इसकी खेती पर प्रतिबंध लगा दिया। यहाँ किस देश का उल्लेख किया जा रहा है? तो अफगानिस्तान का उल्लेख किया जा रहा है। इसकी खेती पर प्रतिबंध लगा दिया, लीगल रूप से नहीं होगा, इलीगल रूप से तो खेती होगा ही वहाँ पर, पता ही आपको। प्रसिद्ध चामुंडी पहाड़ियों पर रोपवे के निर्माण को लेकर शाही परिवार का सीधा विरोध रहा। यह पहाड़ियाँ कर्नाटक के किस शहर में स्थित हैं? तो ये मैसूर में स्थित हैं। एलन मस्क के स्पेस एक्स के साथ space tech startup Pixxel Pixxel द्वारा लॉन्च किए गए उपग्रह का नाम क्या है? तो उस उपग्रह का नाम है शकुंतला। स्पेस टेक स्टार्टअप है जिसका नाम है पिक्सेल, इसने स्पेस एक्स के साथ मिलकर एक उपग्रह लॉन्च किया शकुंतला नाम का। छत्तीसगढ़ ने सलवा जुडूम आंदोलन के दौरान पलायन करने वाले आदिवासियों के पुनर्वास की योजना बनाई है। यह आंदोलन किससे संबंधित है? कि एंटी नक्सलाइट आंदोलन था सलवा जुडूम, जुडूम एंटी नक्सलाइट। ये रहा छत्तीसगढ़। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विश्व स्वास्थ्य दिवस एक वैश्विक स्वास्थ्य जागरूकता दिवस है जो सालाना किस तारीख को मनाया जाता है? तो ये सात अप्रैल को मनाया जाता है। हाल ही में जर्मन पुलिस द्वारा हटाए गए रूसी भाषा के अवैध डार्कनेट बाजार का क्या नाम था? तो उसका नाम था हाइड्रा। डार्कनेट का बाजार था हाइड्रा, रूसियों का द्वारा बनाया गया था रूसी भाषा में। मुख्यमंत्री उद्यमी क्रांति योजना किस राज्य की पहल है? तो ये एमपी की पहल है, उद्यमी क्रांति योजना। प्रतिष्ठित ट्वेल्थ हॉकी इंडिया से सीनियर मैन नेशनल चैंपियनशिप 2022 किस शहर में शुरू किया गया? तो ये भोपाल में शुरू किया गया। अलेक्जेंडर वुसिस को किस यूरोपीय देश के राष्ट्रपति के रूप में फिर से चुना गया है? तो इनका नाम है सर्बिया का राष्ट्रपति फिर से बने हैं ये अलेक्जेंडर वुसिस। किस राज्य ने आपातकाल के दौरान नागरिकों को पुलिस सहायता प्रदान करने के लिए कावल उथवी ऐप को लॉन्च किया है? तो तमिलनाडु ने लॉन्च किया है कावल उथवी ऐप, उथवी। विकास और शांति के लिए अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस प्रतिवर्ष किस तारीख को मनाया जाता है? तो छः अप्रैल को मनाया जाता है। बूचा सिटी इन दिनों शहर में है, यह शहर किस देश में स्थित है? तो यूक्रेन में है। यहाँ पर रूस ने काफ़ी ज़्यादा मारकाट मचाया था, वॉर क्राइम के आरोप लगे हैं रूस पर। किस मंत्रालय ने लोकसभा में weapon of mass destruction destruction and their delivery system prohibition of unlawful activities amendment bill 2022 पेश किया? तो विदेश मंत्रालय ने पेश किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड किस देश के एरोस्पेस उद्योग के साथ सिविल एयरक्राफ्ट को मिड एयर रिफ्यूलर में बदलने के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर करेगा? तो इजराइल के साथ। मतलब सिविल एयर एयरक्राफ्ट जो होता है उसको हवा में भी ईंधन भरा जा सकता है।
रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने किस उद्योग के विकास के उद्देश्य से मेहर बाबा प्रतियोगिता दो का शुभारंभ किया है? तो ये ड्रोन से संबंधित है, ड्रोन के विकास संबंधी उद्देश्य के लिए। सरहुल त्यौहार किस राज्य में सबसे लोकप्रिय आदिवासी उत्सव है? तो ये झारखंड में मनाया जाता है सरहुल। किस देश ने हाइड्रोजन को जलाकर ग्रीन स्टील का उत्पादन करने के लिए एक पायलट प्रोजेक्ट शुरू किया है? तो स्वीडन ने शुरू किया। हाइड्रोजन को जलाकर ग्रीन स्टील बनाया जाएगा। स्टील उत्पादन में जो आग वगैरह की या ईंधन की जरूरत होती है, वहाँ पर अभी इस हाइड्रोजन का हाइड्रोजन का यूज करेगा स्वीडन, ग्रीन स्टील जिससे बनेगा। किस मंत्रालय ने सेमीकॉन इंडिया सलाहकार समिति के गठन की घोषणा की है? तो इलेक्ट्रॉनिक और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय ने घोषणा की है। एशियाई विकास बैंक के अनुसार वित्त वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस के लिए भारत के लिए सकल घरेलू उत्पाद की वृद्धि का अनुमान क्या है? तो सात दशमलव पाँच परसेंट रखा गया है एशियाई एडीबी के हिसाब से, एशियाई डेवलपमेंट बैंक के हिसाब से। इसको मत याद करना। संयुक्त राष्ट्र की कौन सी एजेंसी सात अप्रैल को रवांडा में तुलसी के खिलाफ तुत्सी तुत्सी जो होते हैं, वहाँ पर जनजाति होती थी एक तुत्सी, उनके खिलाफ उन्नीस सौ चौरानवे के नरसंहार के विचार पर अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाती है? तो यूनेस्को यूनेस्को मनाती है। और एक महीने के अंदर करीब में दस लाख लोगों की हत्या कर दी गई थी तुत्सी नरसंहार में। कभी सर्च करना यूट्यूब पर, रवांडा में जो दंगे हुए थे उसके हिसाब। अगला है कि किस लेखक ने पैंतालीस साल पहले लिखी गई लघु कहानी गैमबोरो के लिए ओ हेनरी पुरस्कार दो हज़ार बाईस से सम्मानित किया गया? किस लेखक को? तो अमर मित्रा को। गॉन बोरो है ना, ऐसे ही करके कुछ नाम है। अगला क्वेश्चन है कि ग्यारहवीं सदी का लिंगराज मंदिर किस राज्य में है जो हाल ही में चर्चा में रहा था? तो उड़ीसा में है लिंगराज मंदिर। ये रहा लिंगराज मंदिर। हाल ही में किस संगठ किस गठबंधन ने हाइपरसोनिक मिसाइल विकसित करने की घोषणा की है? तो ऑकस ने। ऑकस किसका किसका है? ऑस्ट्रेलिया, यूनाइटेड किंगडम और यूएस, इन तीनों ने मिलकर ऑकस संघ नामक एक गठन बनाया है। और यूके यूएस ने कुछ दिन पहले ही ऑस्ट्रेलिया को एटॉमिक सबमरीन दिए थे इसी समझौते के तहत, ऑकस के तहत। इसमें कौन कौन आता है? यूएस आता है, यूके आता है और ऑस्ट्रेलिया आता है। नेक्स्ट है कि सतलुज यमुना लिंक नहर हाल ही में किस दो राज्यों के बीच विवाद का विषय रहा? तो हरियाणा और पंजाब के बीच रहा। इसका आंसर सॉरी डी हो जाएगा, हरियाणा और पंजाब। ये रहा। अगला है कि वैगनर समूह क्या है जो हाल ही में रूस यूक्रेन युद्ध की चर्चा के संदर्भ में चर्चा में है। वैगनर समूह तो रूस का निजी सैन्य कंपनी है ये। इसका आंसर बी हो जाएगा। तो ये हमने पहला पार्ट अप्रैल के Current Affairs कंप्लीट कर लिया। वीडियो कैसा लगा जरूर बताना, लाइक करना यार वीडियो को, थोड़ा सा मेहनत लगता है बनाने में, और सब्सक्राइब कर लेना चैनल को अगर आप नए हो तो। Current Affairs कैसा लगा फीडबैक जरूर देना, पीडीएफ चाहिए हो तो चैनल ज्वाइन कर लेना। Thank you so much guys.